कुछ दूने पहले मैंने इस चैनल पर एक वीडियो बनाया था जहां पर मैंने आपको बताया था कि आप कैसे अपने ट्विट्स को प्रोफेशनली एडिट कर सकते है अपने स्मार्ट फोन में एक एप का यूज करते हुए उसके बाद उन tweets को जो भी edit हो जाते हैं, उन tweets को आप Instagram पर easily upload कर सकते थे, लेकिन वहाँ पर उस वीडियो में एक problem हो गई, वीडियो में कोई problem नहीं होई, मतलब YouTube पर पढ़ने के बाद कोई problem नहीं होई, वीडियो पर अच्छे गाज़ वीज जा रहा है, वीडियो rank भी कर रह मैंने Pixel Lab application का यूज करते हुए, वीडियो बना दिया था, तो आज की इस वीडियो में मैं ऐसी application का यूज करने वाला हूँ, काम मैं वही करने वाला हूँ, क्या करूँगा, मैं tweet के background को change कर दूँगा, लेकिन यहाँ पर मैं Pixart application का यूज करूँगा, और यह जो Pixart application है, यह द application को download कर लें, और वीडियो में आगे पढ़ने से पहले मेरी अपसे request के, अगर आप इस चैनल पर नहीं, तो चैनल को subscribe जरूर करते हैं, और वीडियो को like कर दें, तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेके चलता हूँ, मैं आपको mobile phone screen के अंतर, चाहाँ पर मैं आपको बता and share them on Instagram, please retweet if you got the video, इस tweet का मैं description में वीडियो के link दे दूँगा, आप इसको retweet जरूर कर दे हैं, अगर आप कोई वीडियो मिले, आप इस वीडियो को सीख रहे हो, तो यहाँ पर tweet हो चुका है, उसके बाद आप अगर इदर उदर भी हो गया हो, तो कोई बात नहीं, आप shooting shot ले लिया है, और केवल मैंने उतने पार्ट को crop कर लिया है, तो इसी तरीके साब भी crop कर लीजे, और उसको वो अपने अपी save हो जाएगा, ठीक है, तो यह Xiaomi के phones के साथ ऐसा ही है, और आप चाहें तो कुछ और तरीका अपना सकते हैं, लेकिन आपको इतना ही tweet cropped चाहिए ह उसके बाद आप एक website पर जाएए unsplash.com, तो वहाँ पर आप जैसी पहुचेंगे, उसके बाद वहाँ पर एक search बार होगा, वहाँ पर अपने according जो भी आप photos सर्च करना चाहते हैं, वो सर्च कर लीजे, क्योंकि यहाँ पर जितने भी photos होते हैं, वो stock photos होते हैं, free photos होते हैं, तो यहाँ पर मैंने भी unsplash.com पर मैं गया, वहाँ पर मैंने search किया video, क्योंकि मैंने जो tweet किया, वो video से related है, तो ऐसे आप जो भी tweet करें, जिस चीस से related हो, उस चीस से related, आप यहाँ पर image को search करने के बाद, आप अपने according एक अच्छा सा image यहाँ पर ढूंड लें, जो आप चा रहा हूँ, में recording, जब यहाँ पर मुझे image मिल जाएंग, मैं रुख जाऊँगा, तो यह image मुझे काफी बहतर लग रही है, तो इसको मैं यहाँ पर download कर ले रहा हूँ, download के side value बटन पर आप click किजे, अपना आप जो भी size select रहना चाहते है, उसको select कर लिजे, उसके बाद बा आपने जो photo download किया, उसको खोल ले, यहाँ पर आप tools में जाकर के इस photo को crop कर ले और square format में कर ले, क्योंकि square format में ही आप Instagram पर photos post करते हैं, तो मैंने यहाँ पर इसको square कर लिया, उसके बाद add photo में गया, जैसे मैंने किया वैसे आप भी कर सकते हैं, और यहाँ पर मैंने tweet के photo को यहाँ पर import करा लिया है, तो यह देखे इस तरह सा आ गया है, यहाँ पर जैसे मैं कर रहा हूँ भी फिलाल आप ऐसी कर लीजे, फिर मैं आपको एक और बता हूँ कि dark mode में tweet करके और जो photo भी आपका dark हो, तो वहाँ पर वो कैसे कर सकते हैं, इसको blend का option नीचे से select कीजे और यहाँ पर multiply पर click कर दीजे, तो देख रहा हूँगे, यहाँ पर आप white color पूरा का पूरा guide हो गया, और यहाँ पर हमारा tweet जो है, थोड़ा सा professional लगने लगा है, तो यहाँ पर हमने tweet के background को change कर दिया है, अब एक और चीज मैं आपको बता दूँ, इसको gallery में पहले आप save कर ल जैसे मैंने किया है, यहाँ पर यहाँ पर बॉटम लेफ्ट में आपको option मिलता है, बल्ब टाइप का, उसके बाद same, पहले जैसे ही आपको करना है, यहाँ पर आपको ले लेना है, एक screenshot, screenshot लेने के बाद, similarly जैसे पहले आपने उसको crop किया था, फिर से crop कर लीजे, तो Instagram पर हम उसे एक बार पूर सकते है, Instagram handle यह रा मेरा, और यह देखिए, यहाँ पर मैंने फिर से screenshot ले लिया है, अब फिर से मैं जाओंगा, पिकसाट अप्लिकेशन में, मैंने एक photo दूसी पहले सी download कर लिये, जो की थोड़ी सी dark है, तो यह dark photo मैं open कर लेता हूँ, यहाँ पर म आप दुवारा से add photo पर नीचे से click कीजे, add photo पर click करने के बाद आपने जो dark mode में tweet का screenshot लिया था, उसको crop किया था, उसको यहाँ पर आप import करा ले, अब यहाँ पर आप blend में जाए, यहाँ पर थोड़ा सा option में change आएगा, कि आपको यहाँ पर blend में जाके lighten का option है, यहाँ पर पर click करना होगा इस बार, पिछली बार आपने multiply पर click किया था, तो dark mode के लिए apply time और जो white color का, जो simple light mode है, उसके लिए आप multiply पर click कर सकते हैं, आप आप gallery में save कर लें, gallery में save कर लेंगे बाद आपको कुछ इस तरह से tweet सारे दिखाई देंगे, so I hope that आपको यह वीडियो पसंद लेना है वो dark mode में लेना है, और अगर आपका photo light है, जिसमें हलका सा whitish मतलब light white है, तो उस case में आपको जो photo लेना है, tweet का मतलब जो screenshot लेना है, वो आपको लेना होगा यहाँ पर without dark mode मतलब जो light mode होता है उसी में, क्योंकि light mode में आपको fonts black color के मिलते हैं, और dark mode में आपको fonts white color के मिलते हैं, so I hope that आपको वीडियो पसंद आओ, अगर आपको वीडियो पसंद आए, तो इस वीडियो का like जरूर करें, और अगर चैनल पर ने तो चलो को सब्सक्राइब न बिल्कूल भी ना बोले, मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक लिए, चैन्द वंदे मात्रम झाल